हेलो गाइज, आप सभी को Technical guru Hindustan में स्वागत है। गाइज आज हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं कि भाई एजुकेशनल चैनल जो होता है उसका वीडियो को कैसे एडिटिंग करते हैं यूजिंग काइनमास्टर। तो बहुत सारे लोग जैसे मान लीजिए YouTube पे आना चाहते हैं, बहुत सारे टीचर लोग भी हैं, जैसे मैं भी एक टीचर हूँ, मैथमेटिक्स पढ़ाता हूँ, मेरा भी एक चैनल है मैथ वाला Anzar khan सर। तो उसको हम कैसे एडिटिंग करते हैं, कैसे उसमें वीडियो लगाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी वीडियो को बिना एडिटिंग किए हुए अगर डालिएगा तो पब्लिक को अच्छा नहीं अगर लगे, उसका वॉइस क्वालिटी अच्छा नहीं लगे, एडिटिंग अच्छा नहीं लगे, तो भाई पब्लिक आजकल नहीं देखती है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि उसका एडिटिंग कैसे करें। तो उसको हम सिखाने के लिए सीधे आपको मोबाइल के स्क्रीन पर ले चलेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड क्या करना है, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर भी कर दें। तो चलिए हम सीधे लिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। हेलो गाइस, देखिए हम आपको सीधे मोबाइल के स्क्रीन पर लेकर के आ गए हैं और आज हम आपको सिखाने वाले हैं कि भाई YouTube चैनल के लिए जो हम लोग एजुकेशनल वीडियो बनाते हैं उसको हम लोग जो पढ़ा रहे हैं वाइट बोर्ड पे उसको कैसे एडिटिंग करते हैं। क्योंकि बहुत सारे मेरे फ्रेंड सर्कल में भी लोग हैं और मेरे साथ में पढ़ाते भी हैं, तो उन लोगों को नहीं आता है, तो हम सोचे कि उस पर एक वीडियो बना दें जो कि उन लोग को भी हम हेल्प करें और जो भी नए नए क्रिएटर लोग हैं उनको भी हेल्प हो जाए, जो बहुत सारे टीचर हैं मेरे जैसा। तो देखिए यहाँ पे काइनमास्टर जो हो इसके द्वारा हम आपको सिखाने वाले हैं कि कैसे हम लोग एडिट करेंगे। तो देखिए इसको हम ओपन करें, ये आप एप्लीकेशन प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए उसके बाद आपको जाना है क्रिएट न्यू पे। क्रिएट न्यू पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो आपको दिखेगा sixteen into nine, nine into sixty. तो ये जो आपका सेकेंड वाला रेशियो है, ये जो नाइन इंटू सिक्सटीन है, ये आपका है इस चैनल के लिए नहीं है बल्कि आपका रील्स के लिए है। और ये सिक्सटीन इंटू नाइन है, यही आपका यूट्यूब का लोगो दिख रहा है, यही हम लोग इसको जनरली इसी को यूज़ करेंगे। तो देखिए इस पर इस पर आपका ऑलरेडी सेलेक्टेड है तो नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट कीजिएगा उसके बाद देखिए यहाँ पे जो आपका वीडियो शूट किया हुआ होगा, रिकॉर्डेड होगा, उसको यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो फाइल में आपका ओपन हो गया है। देखिए जनरली हम ओपन कैमरा से हम इसका क्या करते हैं, शूट करते हैं। तो देखिए इसमें हम क्या किए, ओपन करें। उसके बाद देखिए यहाँ पे है, इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही सेलेक्ट करें इसको हम यहाँ पे हम कट कर लिए। हो सकता है देखिए आपका देखिए लास्ट वाला आ गया है। जैसे मान लीजिए कि आपका वीडियो जब शूट कर रहे हैं तो लास्ट में जैसे अनवांटेड कोई पार्ट है उसको कट करना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम thank you बोले तो इसको हम यहाँ पे सिंपल उस पर सेलेक्ट करेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे सीजर वाला जो है, कैंची वाला है, उस पर लिखना है, लिखा हुआ है आपका सेकंड वाला है Trim to right of playhead, इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा देखिए इधर वाला पार्ट हट गया और ऊपर वाला को क्या कर देना है, इसको हम सिंपल सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक करें देखिए यहाँ पे फिर से चला के देखिए वीडियो आपका, ये आपका सीजर वाला जो है तो यहाँ पे देखिए ये कट गया है। हो सकता है कि बहुत सारे लोग क्या होता है कि इंट्रो होता है, एक आउट्रो होता है, जैसे कि हम आउट्रो लगाते हैं तो जैसे आउट्रो लगाना है तो कैसे लगाएंगे, क्योंकि लास्ट पार्ट अभी हम लोग इसको एडिट कर रहे हैं। तो देखिए मीडिया में जाइए और मीडिया में जाने के बाद देखिए हमारा एंड स्क्रीन के लिए हम ऑलरेडी डाउनलोड करके रखे हुए हैं। देखिए हम यहाँ पे इसको सेलेक्ट करें और जैसे ही इसको कट करें तो देखिए एंड स्क्रीन जो कि आपको दिखाएगा बीस, 20 सेकंड के बाद, जिसे आप इसका एंड स्क्रीन में अगर कुछ देना चाहते हैं, क्योंकि इस पर भी हम एक प्रॉपर video हम आपके लिए बनाए हुए हैं, कैसे वीडियो अपलोड किया जाता है अभी तक नहीं देखे होंगे तो जा कर के देख सकते हैं मेरे YouTube चैनल में, उसका लिंक दे देंगे हम आपको डिस्क्रिप्शन में। तो देखिए यहाँ पे तो ये जो होता है वॉच नेक्स्ट और क्या है रिलेटेड, इससे क्या होता है कि जब आपका कोई वीडियो अगर फुल वॉच करता है तो उनका ऑटोमेटिक ये खुल जाएगा और वहाँ पे वो देख करके जो आपका नेक्स्ट लेक्चर होगा वो क्लिक करेंगे तो आपके वीडियो पे चले जाएंगे, उससे क्या होगा आपका व्यूज़ बढ़ेगा। तो जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे बीच में आपका देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कमेंट लाइक करके जो लिखा हुआ है, ये बीच में लोगो का ऑप्शन है। जैसे मान लीजिए कि हमको यहाँ पे लोगो सेट करना है तो देखिए यहाँ पे लोगो जैसे आ रहा है, इसको हम थोड़ा सा चला करके देख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम चले गए, इसके बाद लेयर को हम लेयर में गए और लेयर में जाने के बाद देखिए यहाँ पे सेलेक्ट करें और यहाँ से हमको लोगो लेना है अपना जो चैनल के लिए है, क्योंकि आपको पता है कि मैथ वाला हम चलाते हैं तो उसी का वीडियो हम यहाँ पे दिखा रहे हैं आपको। तो देखिए इसमें से हम अपना लोगो सेलेक्ट करें, जो कि इसको कट करेंगे और मेरा लोगो जो है पीएनजी में बनाया हुआ है। अगर पीएनजी का अभी तक अब नहीं बनाने आता है आपको तो हम इसके लिए वीडियो भी बना देंगे। तो देखिए यहाँ पे इसको हम यहाँ इसको थोड़ा सा कम करेंगे ड्रैग करके, इसके बाद इसको यहाँ पे फिट करेंगे ला करके। हम देखिए इस पर एडजस्ट कर लिए हैं, थोड़ा सा बड़ा भी कर लेते हैं क्योंकि ढक जाए। और उसके बाद देखिए इसको कहाँ तक ले जाना है तो इसको ड्रैग करके सीधे यहाँ तक लास्ट तक लेके आ जाइए अपने हिसाब से, जहाँ तक ये अच्छा लगे। तो हम यहाँ तक थोड़ा खाली रखते हैं कि क्योंकि यहाँ पे ये हट जाता है। उसके बाद देखिए क्या होता है, चला रहे हैं तो देखिए उसका जो नीचे वाला है वो राइट साइड में क्या आ रहा है, तो एनिमेशन इसको बोलते हैं। तो देखिए इसको इस भी लोगो पे आपको क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक कीजिएगा देखिए इन एनिमेशन लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद स्लाइड, स्लाइड राइट लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसका स्पीड भी आप देखिए नीचे है, इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे ला सकते हैं 1.5। चलिए इसको हम यहाँ पे ऊपर वाला जो है आपका साइन वाला उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए जनरली यहाँ पे फिर आपका चला के देखना है। तो देख जैसे ही चला के देखिएगा यहाँ पे देखिए आपका ये वीडियो चलना स्टार्ट हो गया। उसके बाद देखिए ये यहाँ पे मेरा फिट हो गया है। इसके बाद इधर हम लोग का काम क्लियर हो गया है। उसके बाद देखिए अगर आपको लगता है कि हमारा इसका देखिए साउंड भी इंक्रीज करना होता है, क्योंकि जो हम लोग रिकॉर्डेड करते हैं, जो रिकॉर्ड करते हैं उसका साउंड हंड्रेड परसेंट होता है, उसका डबल भी आप कर सकते हैं काइनमास्टर से या कोई भी जो एप्लीकेशन एडिट करते हैं उसमें ऑप्शन होता है। तो देखिए यहाँ पे इसको हम स्टार्टिंग में लेकर के आ जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे भी चला करके दिखा रहे हैं, देखिए अभी हम कुछ नहीं बोले तो ये पार्ट हमको हटाना है। तो देखिए इस पार्ट को हटाने के लिए देखिए यहाँ पे सेलेक्ट करें हैं, उसके बाद देखिए इस पर हम क्लिक करें, उसके बाद सीजर वाले पे और trim to left of play head इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे हम इसको ओके कर दिए। देखिए चला करके वीडियो देखिए अनवांटेड पार्ट हमारा हट गया है। और कभी-कभी क्या होता है कि आपका बीच में भी अनवांटेड पार्ट आ जाता है, जैसे हम लोग बोलते बोलते क्या हो जाता है कि कुछ ज़्यादा बोल देते हैं या कुछ कुछ निकल जाता है, तो उसको हम भी हम कट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले देखिए हम आपको दिखाते हैं कि देखिए इसका साउंड कैसे इंक्रीज करेंगे, क्योंकि पूरे वीडियो के लिए आना चाहिए। तो जैसे इसको हम वीडियो पे सेलेक्ट करें तो देखिए यहाँ पे इधर आपका स्पीकर का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा। इसका देखिए हंड्रेड परसेंट साउंड है, तो आप इसका वन फिफ्टी या वन सिक्सटी या एट्टी, चलिए हम वन एट्टी वन ले लिए। उसके बाद इस पर क्लिक कर देना है। इसका साउंड भी देखिए यहाँ पे आपका इंक्रीज कर गया है, ये डबल आपका साउंड आ जाएगा। उसके बाद क्या होता है कि आपको स्टार्टिंग में मान लीजिए कि आपको इंट्रोडक्शन चैनल का डालना है, तो इसको कैसे डालेंगे। तो चलिए यहाँ पे देखिए मीडिया में गए, उसके बाद हम इसमें आ गए और इसमें आने के बाद देखिए मेरा इंट्रोडक्शन बनाया हुआ है पहले से, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करे हैं। उसके बाद देखिए इसको हम चला करके दिखा रहे हैं आपको। तो देखिए I I T J N D S C B S E I C S E लिखा हुआ है और फिर मेरा चैनल का लोगो आ जाता है। तो इसको बहुत सारे लोग स्टार्टिंग में ही डालते हैं अपना इंट्रोडक्शन, या तो फिर बीच में डालते हैं। तो बीच में के लिए भी आपको सिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे आ गया। तो इसको क्या होता है कि अगर आपको लगता है कि देखिए प्लस वाला जो है इस पर क्लिक करके आप ग्राफिक ऐड कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक किए देखिए यहाँ पे बहुत सारा ग्राफिक मेरा है। अगर नहीं आपके पास होगा तो यहाँ पे देखिए ऊपर में स्टोरेज वाला है, इस पर क्लिक कीजिएगा तो देखिए बहुत सारा नीचे ऑप्शन आ जाएगा आपका। वहाँ पे आप यहाँ पे अभी दिखा नहीं रहा है, इंटरनेट समस्या है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा और यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे ही हमारा डाउनलोडेड है, आप जो मर्जी यहाँ पे ग्राफिक आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए थ्री डी में है तो देखिए यहाँ पे इसको हम जैसे ही क्लिक करें और यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे देखिए चला करके वीडियो, जैसी वीडियो चला रहे हैं देखिए आपका देखिए थ्री डी में आ गया। या फिर आपको लगता है कि इसको हमको हटाना है तो इस पर फिर से क्लिक कीजिए और जो आपको यहाँ पे लगता है उसको ले लीजिए। यहाँ पे हम सेलेक्ट करें हैं तो देखिए फिर से आप चला के देखिए वीडियो, तो देखिए ये जब वीडियो चलेगा तो देखिए इस टाइप का खुलेगा आपको। आपके हिसाब से, अपने हिसाब से मर्जी से लेना है। जैसे हमारा तो जो हम लेते हैं ये नहीं लेते हैं, नन हम कर लेते हैं, हम लेते हैं जनरली ये देखिए क्लासिक ये वाला है, तो इसको हम क्लिक कर लिए हैं। उसके बाद देखिए प्ले करके देखते हैं। जैसे ही प्ले करें तो देखिए हमारा इस टाइप का खुलता है। उसके बाद आपको देखना है कि भाई इसको हम कैसे, इसमें हम बीच में हम कैसे इसको लगा सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे चले गए, एक इसमें ऑप्शन है अंडू एंड रीडू का। जिसे मान लीजिए ये अंडू है तो इससे क्या होता है कि आप बैक में जा सकते हैं। देखिए राइट साइड में ऊपर में है, जैसे क्लिक कीजिए तो देखिए बैक में हम आ गए। या आपको हो सकता है कि कभी कोई बात हम आ, मतलब कि गलत कर लिए, या उसको बैक में जाना है फिर से कट करना है, या फिर आगे करने के लिए फिर यहाँ पे रिडू होता है, इस पर क्लिक कीजिए, आप वहीं पे आ जाइएगा। तो देखिए यहाँ पे हम कर लिए हैं। उसके बाद आपको लगता है कि हमको इसको डिलीट करना है, तो देखिए यहाँ पे इसको सेलेक्ट करिए और लेफ्ट साइड में डिलीट का ऑप्शन है आपका, इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर लिए। उसके बाद आपका ये क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि हमको बीच में हमको कहीं पे इसका इंट्रोडक्शन पार्ट लगाना है, चलिए हम यहाँ पे लगाना चाहते हैं, देखिए यहाँ पे, तो इस पर क्लिक करना है सिंपल। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए सीजर वाले में जाना है और जाने के बाद आपको सीधा देखिए स्प्लिट एट प्ले हेड, इस पर क्लिक करना है। देखिए आपका दो दो पार्ट में वीडियो कट गया। इसके बाद अगर बीच में अगर आपको डालना है तो यहाँ पे जैसे सेलेक्ट किया हुआ है मीडिया में जाइए और उसके बाद देखिए यहाँ पे इसमें जो मेरा जो है इंट्रोडक्शन वाला, यहाँ पे हम इसको क्लिक करें हैं, देखिए यहाँ पे मेरा बीच में आ गया। देखिए यहाँ पे आपका बीच में इंट्रोडक्शन पार्ट आ गया है। अगर आपको ग्राफिक लगाना है तो यहाँ देखिए प्लस वाला इस पर भी आप लगा सकते हैं। हम देखिए जनरली यहाँ पे लगाते हैं तो यहाँ पे देखिए हम ये लगाते हैं तो इसको हम लगा लिए हैं। उसके बाद देखिए चला करके देखिए, प्ले करके देखिए कि हमारा क्या हो रहा है। देखिए जब प्ले किया तो ऐसा यहाँ पे इसका इफेक्ट आ रहा है। अब क्या होता है कि हम बीच में जैसे ही हम वीडियो में कुछ अनवांटेड बात बोल देते हैं, जैसे मान लीजिए सपोज हम यहाँ पे कुछ बोले होंगे तो इसको हम क्या किए सेलेक्ट करें, आपको चेक करना है, चला करके सुनना है कि हम कहाँ पे क्या बोल रहे हैं। यहाँ पे सीजर में जाइए और स्प्लिट कर लीजिए, और यहाँ पे कट गया। और जहाँ पे हो सकता है कि आपको लगता है कि हमारा इतना पार्ट अनवांटेड है, इसमें हम कुछ ज़्यादा बोल गए या कुछ गलत बोल दिए, तो इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे इसको स्प्लिट भी कर सकते हैं, या डायरेक्ट हम ट्रिम टू लेफ्ट, लेफ्ट वाला काटना है तो कट जाएगा। देखिए ये पार्ट मेरा ये कट गया है। अगर आपको लगता है कि हमको वीडियो में कुछ कलर भी हमको इसमें डालना है, तो जैसे मान लीजिए इसमें हम सेलेक्ट करें तो इसमें देखिए बहुत सारा होता है, कलर फिल्टर है या एडजस्टमेंट है। तो देखिए इसको हम जैसे किए तो इसमें देखिए ब्राइटनेस होता है, आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे है सेचुरेशन भी होता है इसका, अपने हिसाब से एडजस्ट करना है। और सारा ऑप्शन होता है जो आपको अच्छा लगे आप कर सकते हैं। उसके बाद देखिए इसी वीडियो में आपको दिखाते हैं स्पीड। कभी कभी क्या होता है कि वीडियो का स्पीड बढ़ाना होता है, तो स्पीड में भी आप जो देखिए यहाँ पे ये 1.5 भी कर सकते हैं, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड हो गया, और या फिर स्लो भी कर सकते हैं। जनरली वन में होता है, तो देखिए वन में ये सेलेक्ट किया हुआ है। उसके बाद देखिए फिर से सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद देखिए क्लिप ग्राफिक होता है। जैसे आपको लगता है कि मान लीजिए कि हम ये देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग में कि हमको इसका जो पार्ट है ना इसमें कुछ हम ग्राफिक डालना चाहते हैं, तो इस पर क्लिक कीजिए और क्लिप ग्राफिक पे जाइए, उसके बाद क्लिक कीजिए। यहाँ पे मेरा पहले से डाउनलोडेड है, आपको लगता है कि हमको इसमें से तो या फिर डाउनलोड नहीं किया गया है तो आप यहाँ पे ऊपर में देखिए आपका स्टोरेज वाला है, उसमें जा कर के क्लिक कीजिएगा तो मिल जाएगा। चलिए हम मान लीजिए कि इसको हम फिल्म वाला हम डालना चाहते हैं, तो हम इसको क्लिक करें, देखिए यहाँ पे आ गया। तो उसके बाद देखिए ये हाईलाइटेड हो गया है। इस टाइप से भी आप लगा सकते हैं, या आपको लगता है कि नहीं ये अच्छा नहीं लग रहा है तो आप इसमें से फिर से जाइए और दूसरा कोई सेलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए हम ये वाला सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद देखिए इस टाइप से आपका स्टार्टिंग में हाईलाइट होगा वीडियो। तो ये सब तरीका होता है इसका हाईलाइट करने का, या जो भी आपको मर्जी है यहाँ से ले सकते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई भी रूल नहीं है, कोई भी नियम नहीं है, जो आपको लगता है यहाँ पे अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना है। जैसे मान लीजिए स्टार्टिंग ये भी है तो ये भी डाल सकते हैं कि कैसा लग रहा है। तो देखिए इस टाइप का आ रहा है, क्योंकि अपने वीडियो के हिसाब से आपको जो भी लगाना है डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे भी हम ये तो थोड़ा अच्छा लग नहीं रहा है क्योंकि एजुकेशनल हम लोग का चैनल है, तो इसमें से जो भी आपको लगता है जो अच्छा लगेगा वो यहाँ पे आपको डाल देना है। इसमें देखिए हम सॉरी यहाँ पे थोड़ा कट करेंगे। उसके बाद देखिए इस टाइप का आ गया। स्टार्टिंग में अगर आपको लगता है कि हाईलाइटेड करना है कुछ तो पार्ट हम यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद देखिए अगर आपको लगता है कि हमको इस इसमें हमको इसको चलिए हम हटा देते हैं, पहले इसमें हम नन कर लेते हैं। देखिए नन कर लिए हैं। और जैसे ही आपको लगता है कि इसमें पूरा हमारा कोई वाटर मार्क मतलब हो जाए लोगों का, क्योंकि अगर कोई भी मेरा वीडियो का चीज़ कॉपी करके अपना यूट्यूब चैनल पे डाले तो हम उसको कॉपीराइट स्ट्राइक भी दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है कि लेयर में जाइए और लेयर में जाने के बाद देखिए यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे हम अपना लोगो ले लिए हैं। देखिए यहाँ पे पीएनजी में, और इसको हम क्या कर लिए क्लिक। उसके बाद इसका एडजस्टमेंट करेंगे, करके ड्रैग करेंगे, ड्रैग करके आपको यहाँ पे कोना पे लगा देना है। उसके बाद देखिए उसके बाद सीधा आपको इसको हाथ से ड्रैग करना है लास्ट तक, क्योंकि हम वहाँ तक नहीं करने वाले हैं, आपको बस सिखाना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे इसमें टाइम लगता है, तो जनरली देखिए हम इसको लास्ट तक हम इसको लेके चले गए हैं, तो छोड़ दिया अभी वहाँ तक। अब क्या होता है कि देखिए ये थोड़ा सा पार्ट हमारा अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पे, क्योंकि इसमें लोगो आ रहा है तो अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसको भी हम यहाँ पे कट कर लेंगे, सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सीजर वाला में जाएंगे और यहाँ पे स्प्लिट कर लेंगे। उसके बाद देखिए इसको यहाँ तक ला करके और यहाँ तक इसको फिर या तो देखिए सीजर में जा करके left to trim to left of play head click कर लिए। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, देखिए ये हट गया पार्ट। उसके बाद क्या होता है कि आपको देखिए फिर से वीडियो में जाइए बहुत सारा ऑप्शन होता है, जैसे रिवर्स है। अब अगर मान लीजिए कि आपको लगता है कि हम फ्रंट कैमरा से वीडियो क्या शूट कर रहे हैं तो मेरा जो फ़ॉन्ट होता है उसका क्या होता है कि हमारा उल्टा दिख रहा है, तो आप यहाँ पे जाइए, ये सॉरी नहीं नहीं ये नहीं, थोड़ा सा ये गलत बोल रहे हैं, उसके लिए यहाँ पे देखिए रोटेटिंग और मिरर में आप क्लिक कीजिएगा तो आपका जो सीधा हो जाएगा फ़ॉन्ट। तो यहाँ पे भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं। देखिए जैसे हम यहाँ पे देखिए ये उल्टा हो गया, देखिए इधर से क्लिक करें तो सीधा हो गया, तो इस पर हमको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो ये भी आप ध्यान में थोड़ा रखिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग टीचर लोग मोबाइल से अगर शूट करते हैं तो उनका फ़ॉन्ट कैमरा से क्या होता है कि भाई उनका उल्टा दिखता है, तो बोलते हैं कि कैसे हम इसको सीधा करें। उसके बाद देखिए इसको हमारा स्पीड हो गया। फिर कलर फिल्टर है, कलर फिल्टर में जो आपको लगता है कि आप जैसा कलर इसमें डाल सकते हैं कि आपको लगे, देखिए अच्छा लगे तो देखिए ऐसे भी डाल सकते हैं, ऐसे भी डाल सकते हैं, जो भी मर्जी है आप कलर फिल्टर भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। चलिए हम फिलहाल के लिए अभी हम कुछ नहीं करने वाले हैं। उसके बाद देखिए इसको हम चला रहे हैं, क्योंकि जनरली हम कुछ करते नहीं हैं, क्योंकि हमारा लाइट का जो सिस्टम हम लगाए हैं मेरा ऑलरेडी अच्छा क्लीन दिखता है। तो यहाँ तक देखिए ये तो हो गया है। उसके बाद क्या करना है आपको कि कुछ इसमें टेक्स्ट डालना है। मान लीजिए कि आपको इसमें से कुछ लिखना है तो देखिए लेयर में जाइए और यहाँ पे देखिए टेक्स्ट ऑप्शन में जाइए और टेक्स्ट में जा कर के मान लीजिए कि हमारा ये है फंक्शन का चैप्टर पढ़ा रहे हैं, तो देखिए तो यहाँ पे लिखेंगे फंक्शन। तो जैसे फंक्शन लिखे, देखिए फंक्शंस है जनरली फंक्शंस, और इसके बाद देखिए इसको हम ओके कर लिए। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे इसका कलर है, कलर में जाना है जो अपने हिसाब से, तो देखिए हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए, इसके बाद ओके किए। उसके बाद देखिए इसको हम यहाँ पे ड्रैग करके थोड़ा बढ़ा लिए, क्योंकि हमको स्टार्टिंग में इसको हम दिखाना चाहते हैं। तो यहाँ देखिए हम यहाँ पे लगा लिए। अब इसको देखिए कहाँ तक रखना है आप, आपके ऊपर है। तो देखिए इसका फ़ॉन्ट जो होता है इसमें से यहाँ पे जाना है और जो भी आपको लगता है यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। तो जैसे हम यहाँ पे जनरली हम ये वाला सेलेक्ट करें तो या तो फिर अच्छा नहीं लगेगा ये वाला किए, तो यहाँ पे देखिए हम आ गए हैं, बोल्ड लग रहा है। तो जनरली स्टार्टिंग में जब हम बोल रहे हैं स्टार्टिंग तक ही यहाँ पे हम रखेंगे, क्योंकि उधर जब हम ये लगाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा आपके लिए, क्योंकि जो आपको व्हाइट बोर्ड में पढ़ाना है। तो देखिए यहाँ तक हम लगाते हैं। इसमें देखिए आप इसका भी एडिटिंग कर सकते हैं। इसमें जैसे क्या होता है कि आपको लगता है कि इसको हमको जैसे एनिमेशन कुछ देना है तो देखिए जैसा ऐसे भी कर सकता है, फेड कर सकता है, पॉप कर सकता है। तो आपको जो मर्जी है आप यहाँ पे कर सकते हैं। फिलहाल के लिए नन रखेंगे। उसके बाद आपको लगता है देखिए इसमें सेलेक्ट कीजिए ओवर ओवरऑल एनिमेशन, मतलब पूरे के लिए आपको लगता है, तो देखिए यहाँ पे जो भी आपको करना है कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे नन कर लिए हैं, बहुत सारा ऑप्शन होता है। उसके बाद देखिए आउटर एनिमेशन भी डाल सकते हैं, जो भी वैसा ही है। फिर देखिए यहाँ पे ओपेसिटी इसका भी है, आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे थोड़ा कम ज़्यादा हो रहा है, तो फिलहाल में हम तो फुल रखते हैं। उसके बाद देखिए उसके बाद आपका जो भी है ब्लेंडिंग है, ये भी आप कर सकते हैं। इसका देखिए नॉर्मल जो भी है, या ऐसे भी तो जो भी आपको पसंद है अपने हिसाब से करना है। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए टेक्स्ट ऑप्शन। तो टेक्स्ट ऑप्शन में फ़िलहाल हम तो देखिए इसका ऐसा दे रहा है कि आप बीच में रखना चाहते हैं कि कहाँ, तो ये तो आप तो ऑलरेडी कंप्यूटर से जानते हैं। तो देखिए इसको हम फ़िलहाल कुछ नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम आ गए। अगर आपको लगता है कि इसमें हमको पीछे से कुछ देना है, आउट आउटर लाइन देना है, तो देखिए इसमें हम इसको इनेबल कर लिए। देखिए यहाँ ब्लैक कलर है, सेलेक्ट है, आप जो मर्जी है इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हम इसको सेलेक्ट करें तो इसको कम कर लिए, देखिए यहाँ पे, तो अपने हिसाब से करना है। उसके बाद देखिए इसमें फिर से हम नीचे आ गए हैं, फिर आपका शैडो है तो इसमें हम क्लिक करें, इसको भी देखिए इसमें जाना है। उसके बाद इसे मान लीजिए कि हम ये वाला कलर हम सेलेक्ट करें हैं और इसको देखिए अपने हिसाब से शैडो इंक्रीज कीजिएगा तो ज़्यादा पीछे से इसका शैडो आ जाएगा। तो इसका देखिए जो भी आपको अच्छा लगे उसको कर लीजिए। फिर से सेलेक्ट करें हैं, फिर देखिए एक होता है आपका शैडो के बाद ग्लो होता है। उसके बाद देखिए इसको एनेबल करके देखिए यहाँ पे मेरा पीला है तो देखिए हम इसमें ब्लैक सेलेक्ट करें हैं। उसके बाद देखिए इसको भी इंक्रीज करके देखिए थोड़ा सा अच्छा दिखना चाहिए, अपने हिसाब से इसको बनाना है आपको। उसके बाद देखिए यहाँ पे हम आ गए। अब इसमें होता है कि अगर मान लीजिए कि इसका पीछे बैकग्राउंड देना है तो जैसे यहाँ देखिए इसमें क्लिक कीजिए और जो कलर आपको पसंद है बैकग्राउंड के लिए, जैसे फ़िलहाल में हम ग्रीन ले लिए तो इसमें बैकग्राउंड भी आप दे सकते हैं। अभी फ़िलहाल में जो वर्ड है वहाँ तक, अगर आपको लगता है कि पूरे में देना है तो इनेबल कर लीजिए, पूरे में आ जाएगा। तो यहाँ पे ऐसा होता है, देखिए पूरे के लिए, जैसे मान लीजिए बहुत सारे लोग नीचे दिखाना चाहते हैं तो आप नीचे कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे आना है। अब इसमें देखिए इसका लगता है कि इसका कम ज़्यादा करना है क्योंकि हमको पिछला पार्ट भी दिखना चाहिए जब हम खड़ा है, तो यहाँ पे कम कीजिएगा तो क्लिक कीजिए, देखिए आपका ये थोड़ा अपना पीछे वाला भी ये पार्ट दिखने लगा। तो यहाँ पे फ़िलहाल में हम यहाँ पे यहाँ पे इसको लगा दिए हैं और इसको हम हटा रहे हैं, यहाँ पे हम इसको नहीं लगाने वाले हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे हम ओके कर देंगे। उसके बाद इसको देखना है, इसमें बहुत सारा ऑप्शन होता है। उसके बाद देखिए बैकग्राउंड कलर तो जान ही गए आप, एक होता है इन्फॉर्मेशन। तो ये देखिए यहाँ पे इसका हो गया। जनरली जहाँ तक आपको रखना है इसको हम लगा सकते हैं। जितना भी आपको टेक्स्ट इसमें डालना है आप डाल सकते हैं अपने हिसाब से। अब देखिए एक अब आपको बात बताते हैं कि अपना कि अगर मान लीजिए कि आपका इसमें हमको सेट करना है क्या चीज़, कि भाई जो सब्सक्राइबर जो बेल होता है उसको कैसे सेट करें। तो लेयर में जाइए और जहाँ पे आप बोलते हैं पब्लिक को कि मेरा चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें, वहाँ पे आपको सीधा ये लगा देना है। प्ले करके देखिएगा कहाँ बोल रहे हैं। लेयर में जाना है, उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पे, और मेरा देखिए यहाँ पे है, तो इसको हम यहाँ पे अपना बना करके रखे हुए हैं, इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखिए ग्रीन वाला है तो इसको हटाते हैं हम लोग, तो इसको हम लोग क्रोमा की यूज़ करेंगे। देखिए यहाँ पे आ गए हैं, इसको हम इनेबल कर देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्लिक कर देंगे, देखिए ये हट गया है ग्रीन वाला। उसके बाद इसको देखिए यहाँ पे, यहाँ पे बीच में अच्छा नहीं लग रहा है तो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, इसको छोटा करेंगे और छोटा करने के साथ हम यहाँ पे इसको लाने वाले हैं।
हाँ देखिए यहाँ पे यहाँ पे हम इसको ला करके सेट कर दिए हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे जैसे ही सेट हो गया, उसके बाद देखिए इसको प्ले करके देखिए आपका जैसे ही सेट किए प्ले किए, देखिए यहाँ पे आपका ये आपका यहाँ पे दिखने लगा है। उसके बाद इसमें आपको लगता है कि जो भी आपको लगता है बीच में पार्ट में कि कहीं हम गलत बोले हैं, पूरा चेक करके इसको आपको देखना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे हो सकता है कि आपको कोई वीडियो में कि हम अपना वॉइस हम इसमें ऐड करना चाहते हैं, तो यहाँ से जैसे इस वॉइस को सेट भी कर सकते हैं। जैसे इसमें जाइए, इसमें देखिए यहाँ पे स्टार्ट करके बोलिएगा तो आपका वॉइस भी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। फिलहाल तो करना नहीं है। उसके बाद क्या होता है, कभी-कभी के कोई भी वीडियो का मतलब कि हमारा वॉइस उसको हमको हटाना है। जैसे मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक हम इसको कट किए थे तो इसमें सेलेक्ट करें, तो जैसे ही सेलेक्ट कीजिएगा देखिएगा एक्सट्रैक्ट ऑडियो, तो जो एक्सट्रैक्ट ऑडियो है देखिए जैसे ही हम इसमें क्लिक करें देखिए जब आपका देखिए ऑडियो जो था आपका नीचे देखिए आ गया है। ये आप चाहे तो यहाँ पे आप डिलीट भी कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करके डिलीट कर लीजिएगा तो डिलीट हो जाएगा। या फिलहाल में हमको तो कुछ करना नहीं है तो हम यहाँ पे बैक आ जाते हैं। तो ये ऑडियो आप हटा भी सकते हैं और आप अपने से भी यहाँ हटा करके क्या होता है कि यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं। कोई चीज़ यहाँ पे बोल करके यहाँ पे क्लिक कीजिए, बोलिए, और वो वो जो ऑडियो है उसको हम हटा करके डिलीट करके यहाँ पे अपने से ही बोल कर भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत सारा इसमें हम आइडिया आपको दे चुके हैं। देखिए यहाँ पे फ़िलहाल में क्या हो गया इसको भाई, तो देखिए यहाँ पे हम दिखाते हैं इसको, देखिए बैक करते हैं, देखिए आ गया है। तो यहाँ पे देखिए हम आपको यहाँ तक तो सिखा दिए। उसके बाद इसमें जो भी कलर का एडजस्टमेंट है अपने हिसाब से कर लीजिएगा, जो बता दिए हैं कलर फिल्टर। और यहाँ पे जो ब्राइटनेस है कम ज़्यादा एडजस्टमेंट में करना है आपको रिवर्स में। और एक ये भी ऑप्शन होता है वॉल्यूम, देखिए ये वाला है, इसी से देखिए देखिए यहाँ पे क्या होता है इसमें कि कभी-कभी क्या होता है कि पब्लिक आपको लगता है कि जैसे मान लीजिए कि हम स्टार्टिंग में हमारा देखिए यहाँ पे लग रहा है कि हम स्टार्टिंग में मेरा जो भी साउंड है वो थोड़ा मतलब क्या वो हाई हो, और जब हम जब अपना ख़त्म करें वो थोड़ा सा क्या हो जाए, कम हो जाए। जैसे कोई बोलते समय देखते होंगे बहुत सारा डीजे में कि साउंड बजते बजते क्या होता है एकदम स्लो हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इसमें फिर से हम आपको दिखाते हैं। इसमें देखिए इसमें गए तो जैसे ही देखिए यहाँ पे क्लिक करना है तो प्लस वाले में क्लिक कर लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करना है तो प्लस वाले में करने के बाद देखिए इसको डाउन जैसे ही करेंगे देखिए यहाँ पे साउंड मेरा डाउन होते जा रहा है। और यहाँ पे अगर मेरा जैसे यहाँ पे क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा तो यहाँ के फ़िलहाल में यहाँ से यहाँ तक मेरा साउंड डाउन हो जाएगा। और यहाँ पे निगेटिव वाला में जैसे क्लिक कीजिएगा तो ये ऊपर चला जाएगा। जैसे भी देखिए यहाँ पे प्लस वाला में फिर से करें और इसके बाद देखिए कम कीजिए तो आपका साउंड यहाँ पे जैसे क्लिक कीजिएगा देखिए यहाँ पे तो साउंड सही था, लेकिन उसके बाद जैसे हम ख़त्म कर रहे हैं तो साउंड मेरा नीचे आ गया होगा। तो ये देखिए हम फिलहाल में इसको बैक कर लेते हैं, तो ये भी एक ऑप्शन होता है। उसके बाद देखना है आपको यहाँ पे देखना है जैसे रिवर्स वाला तो आपको बता ही दिए हैं। अब इसमें क्या होता है रिवर्स, तो यहाँ पे देखिए बॉटम जो भी है जैसा आप देना चाहते हैं यहाँ पे भी आप लगा सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद देखिए इसमें जो भी है तो पूरा इसमें डिटेल आपको हम सिखा दिए हैं कि कैसे इसको एडिटिंग करते हैं। फ़िलहाल तो यहाँ तक हम लोग बहुत जानकारी ले लिए हैं एडिटिंग करने का। और यहाँ पे लास्ट में जो भी हम यहाँ पे सेट करते हैं, सेट करने के बाद देखिए इसको हम लोग क्या करेंगे, फिर इसको एक्सपोर्ट करते हैं कि इसको सेव कैसे करेंगे। या फिर आप पहले सेटिंग में इधर भी देख सकते हैं कि इसको देखिए बहुत सारा जब लेयर हो जाएगा तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो पूरा नीचे का आपका लेयर दिखेगा। फिर यहाँ पे इस पर क्लिक कीजिएगा तो वापस आ जाइएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको लगता है कि इसको हमको थंबनेल लगाना है, जिसे मान लीजिए इस पार्ट को हमको थंबनेल लगाना है वीडियो में, तो यहाँ पे ला ले करके आ जाइए। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका जो लेफ्ट साइड में जो बॉक्स का ऑप्शन है इस पर जैसे क्लिक कीजिएगा, देखिए कैप्चर एंड सेव, यहाँ पे देखिए हम सेव कर लिए। ये हमारा मान लीजिए कि थंबनेल लगाना है वीडियो में, तो ये मेरा यहाँ पे सेव हो गया। और इसको इमेज का यूज़ करके हम क्या चीज़ लगा सकते हैं, थंबनेल बना सकते हैं, तो ये भी ऑप्शन होता है। एक देखिए यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, इसमें देखिए क्या होता है, जैसे स्टार्टिंग में जैसे ऑडियो ऑडियो मास्टर है, तो देखिए वीडियो में क्योंकि वीडियो कर रहे हैं तो वीडियो फेड इन, मतलब स्टार्टिंग में जैसे मान लीजिए आपका इसको अगर इनेबल कर दीजिएगा तो जब आपका जैसे स्टार्ट होगा वीडियो तो फेड कलर से होगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आपका फेड कलर से स्टार्ट हो गया वीडियो। तो ये भी इसका एक इसका तरीका है फेड करने का स्टार्टिंग में। उसके बाद देखिए इसका हम बैक चले गए हैं। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए हम बैक गए, फिर से सेटिंग में जाइए। अब यहाँ पे फिर से ऑप्शन है आपका कि देखिए ऑडियो फेड, मतलब कि जो ऑडियो फेड है ऑडियो को भी कर सकते हैं, तो हम लोग फेड कर सकते हैं अपने हिसाब से या नहीं भी कर सकते हैं, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो इधर का भी ऑप्शन हम आपको पूरा बता दिए हैं। तो यही होता है जनरली हम लोग क्या चीज़ एडिटिंग करने का तरीका काइनमास्टर से अपना educational video. तो इसमें देखिए अब लास्ट में हमको क्या करना है, इसको हमको इसको एक्सपोर्ट करना है, मतलब सेव करना है। तो देखिए यहाँ पे हम सीधा इसमें हम कर लिए क्लिक। उसके बाद देखिए आप एच डी में, एफ एच डी में मतलब थाउजेंड एटी वाला पी है, इसी में जनरली कीजिए और थर्टी वाला में हम जनरली करते हैं। और उसके बाद देखिए आपका देखिए यहाँ पे जो है ये है, आप हाई लो अगर ज़्यादा हाई कीजिएगा तो नाइन नाइनटीन पॉइंट जीरो देखिए zero point seven M B P S है। इसका मतलब क्या आपका देखिए नीचे ऑप्शन दे रहा है अबाउट में, ये लगभग फोर पॉइंट फोर, मतलब कि बहुत ही हाई क्वालिटी में जो आप नॉलेज जो रिकॉर्डेड आपका वीडियो है वो पूरा फुल्ली क्वालिटी में आपका आ जाएगा। लेकिन उतना तो आपके पास एम बी भी डेटा भी नहीं होगा, तो हम कैसे इसमें डालेंगे, तो इसको हम कम करेंगे। देखिए यहाँ पे जनरली फाइव तक रखिए या सेवन तक या एट तक, अपने हिसाब से जितना भी करना है। देखिए ये तो अभी है वन पॉइंट नाइन टू मतलब जी बी का। इसके बाद सेव में आपको चले जाना है, ये पूरा एक्सपोर्ट हो जाएगा, फिर आपका वीडियो क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। तो यही होता है एडिट करने का तरीका। थोड़ा लॉन्ग वीडियो हो गया है, लेकिन हम पूरा डिटेल हम आपको सिखा दिए हैं। तो आज के लिए थैंक यू और धन्यवाद। और हाँ, ज़रूर कमेंट सेक्शन में हमको कमेंट करके बताइएगा कि आप कैसे बताएं। तो चलिए थैंक यू.